करेंगे बिगेट परेंट पर दबरदस राइए उसमें अभाचितिकी साथवी शिरकत के गॉंग्रेस और लेप के साथ तो इतने दिन से जो आपके बादशेश चल रही तो आपको भरसा था उन पर कि आपके साथ जाएंगे और अज उन्होंने जो है अभी एमसी अपना गॉ आपको क्या रही रही है एक शायर का शेर है मैकेला ही चलाता जानी विवन्जिल लोग आते गए कारवा बनता गया इस पे इसका आपके सवाल का इस पर जवाब इतना ही है और दूसरा यह है कि इस पर मैं एक मुदू वक्त पर मैं इसका जवाब दोंगा अशा तो कर दो कि आपके आपके आपको तफसील से बताओंगा थोड़ा सही वक्त मेडिया रिपोर्ट्स यह हैं कि आपके जो कामरे को लेक्स के साथ चाहिना करिए भी देखी तो इस प्रेगाई इस प्रेगाई पर दोग है वो इस सवाल का जवाब दे सकते हैं अब तो सब आपके साम में हप चीज है तो इस सवाल करना ये बेमाने है आप तो देख चुके हैं सब तुमर में जहां तक मुझे कुछ कहना इस बारे में मैं एक अप्रॉप्यर टाइम पर सो बताओंगा तर प देखिए देश में सबको कोरोना वाइरस से बचने के लिए वैक्सीन लेना जुरूरी है और चाहे वो कोवी शील्ड हो या कोवी वैक्सीन हो पर्धार मंत्री ने लिया और लेकर देश को ये बताया के सब को वैक्सीन लेना है मेरा मोडी सरकार से एक सवाल है कि जर्मनी में जर्मनी की सरकार ने ये कहा है के जो कोवी शील्ड है जिसको आक्सफ़र्ट एस्टराजनेका बनाती है और जिसका एक्तियार उन्होंने यहां पर सीरम को दिया है तो जर्मनी में और उनका जो पबलिश डेटा है वैक्सीन साइट पर एस्टराजनेका का वह कहता है कि वह वैक्सीन अठारा से सिक्स्टी फोर येर्ज के लोगों के लिए अच्छा है सिक्स्टी फोर के उपर जो लोगों के लिए अतना एफेक्टिव नहीं है तो हम मोड़ी सरकार से पुछना चाहते हैं क्या ये बात सच है कि एस्टराजनेका का जो कोवी शील्ड वैक्सीन है जर्मन सरकार ये कह रही है कि एटीन और सिक्स्टी फोर येर्ज के लिए अच्छा है उसके उपर के लोगों के लिए अफेक्टिव नहीं है और आज इतिफाख भी है कि वजीरियाजम ने को वैक्सीन लिया है मैं इस बात को मानता हूं कि सबको देश में सबको लेना पड़ेगा ये वैक्सीन लेना पड़ेगा मगर सरकार समय ये इस बात का मुतालबा करते है कि जरा इसका ये जो कन्फूजन है इस पर थोड़ा उसको इस कन्फूजन को दूर कर दे अब वैक्सिन तो लेना है और मैं उम्मीद करता हूँ कि हर गरीब अवाम तक ये वैक्सिन सरकार उनको पहुँचाएगी और क्योंकि आज भी लोगों की मौत हो रही है जनता परेशान है खास तोर से भारत के तीन चार स्टेट में फिर से थोड़ा केसल बड़े है इस पर मुझे इतना ही कहना नहीं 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 देखिए मैं कभी भी नाउमीद नहीं होता हूँ और हमेशा मैं उमीद रखता हूँ अल्ला से और एक पॉजिटिव आउट लुक रखना चाहिए नाउमीद ही क्यों होना चाहिए नाउमीद होने की जुरत ही नहीं है उमीद पे दुनिया खाये में पोशिश करते रहेंगे ऐसा कोई बात ही नहीं है पॉज सब्सक्राइब कोई पार्टी में है वो कोई सी पार्टी में है वो ते एंके विजदान पुछासाफ नहीं हो तो तो टी-म्सी तो बोलिंगे नहीं जो पिर लिटिश को बहुत है नहीं का और और क्या तिछ बिच्विच का कहा है भाई कोई डिट्विश नहीं है कोई बात ही नहीं है सभी वक्त पर बोलूगा तफसील बताओंगा पुरी अरे नाराज क्या है देखिए हम गुजराज गए गुजराज में हम सिर्फ मेहनत किये वहाँ पर हमारे साथ कॉर्पेटर रहमदाबाद में जीते हैं अब हमको अम्मीद ह कि इन्शालला ताला भरूज से गोद्रा से मुडासा से भी हमारे कैंडिड्स कामियाब होंगे हमारा काम चल रहा है आगे बढ़ेंगे अब आज हम मीटिंग लेने वाले हैं राजिस्तान के बारे में राजिस्तान में पार्टी को इस्टैबलिश करने का वह भी करेंगे ब प्राचीत होने वाली है तो यह मारा काम चल रहा है रुकने ला काम किया है हम गुलवरगा में हम अपने एक एक है इसम्ब्ली कैंडिड्र का इलियास बागवान साव का अनौंस्मेंट कर चुके हैं तो हमारा काम चल रहा है चोतर अिन बिलकुल जाएंगे आप विकर मत करि अरे भाई मेरा तो कोई दोस्ती नहीं है मैं तो लैला हूं बहुत चाने वाले हैं अब आप खांब खां हर एक को हमारा दोस्त बना देते हैं या आपको बड़ी आदत है आपको के दोस्त बनाने की अब दुश्मन भी कभी बना दीजिए नहीं मालोगा ने देखिए सच तिवारी सहाब जल से जल एक सही वक्त पर तफसील आपको बताएंगे तो अरे आप-आप-आपको जो समझना आप समझ servants मेरे जो समझ में वेरे मेरे दिमांग में बताओंगा आपको बादा हम्हाएं पतिकिढाई चला ता जानी के और या करवा बनता गया तो कोई लोगार थे नंगल पर एकला चलो तो वहीं से निकला नहां थैंग अब बराबर बताएंगे अपर बोली मटें अब बटो आपकर चुब वाक्सिना जो वाक्सिन और उस पे लिए प्रॉटेक्स भी साट वे यह जो इने अचे जो आपका ने लेहिए क्यों नहीं लेंगे क्यों नहीं लेंगे समय तो सबसक है मैं तो पहले से कह रहा हूं कि यह वैक्सीन को आप वो कर दो सरकार को देना चाहिए मैं यह कह रहा हूं कि वो वैक्सीन हर एक को लेना है जिसका स्टेश त्रीके पूरे ट्राइल्स हो चुके हैं और यह वैक्सीन जुरूरी हम तमाम के लिए अपनी जान को बचाने के लिए और खास दोर से जो एल्डरली स्टेट्समन है ओवर सिस्टी फाइव यर्स जिसको हम उर्दू में कह ते हमारे बिजरूग हैं उन बजरूगं की जान बचाना जूरूरी है क्यूंके एश के लिहाज से को मॉरवलिटी हो दएक्टी अउन को एसके लिहाज से अनको ये वायरस एटाक कर सकता है तो उन पर खात्रा है तो जितने बुजरुग है पैसफ़ साल के उपर के पहले उनको लेना चाहिए और अच्छी चीज़ है विल्कुल लेना चाहिए तो यह वाक्सिनेशन चाहब को ड्राइब को आप पॉलिटिसाइस कर रहे हैं मैं कहा करो पॉलिटिसाइस मैं तो बोरो ना बुजरुद्ध स बुजरुगों को इम्मुनिटी लेवल कम होता है ना उनका बलके पूरे देश की 137 कोड़ जनता को जिसमें अगर अठारा साथ से कौमर वालों निकाल देंगे तो उन सबको दिलना पड़ेगा दिलना पड़ेगा बहुत चीज़ है मैं तो एंकरेज करोगा लेने के लिए हाँ मैं मैं आपको सवाल यह मैं सरकार से सवाल उठा रहा हूं कि इंग्लिश मीडिया के टाइम्स ओफ इंडिया के रिपोर्ट है आप ही का सिस्टर और्गनाजिशन है जिसके लिए आप काम करते हैं जिससे आपको तनखा मिलती है उन्होंने अखबार में एक बॉक्स जिए जर्मन स्टेटस ओन्नूज एक्स आपलो क्यारी कर रहे हैं? अब आप मेरे को क्यों इंजाम लगा रहे हैं? आप भी प्रटेसेस करें इस दूस को डालके? मैं से भी ये पूछना चाह रहा हूँ कि पधान मंत्री भी आज भारत बायोटेक का वो वैक्सीन लिये हैं. तो सरकार को सब्सक्रा क्लारिफाइ कर दीजिए. वैक्सीन तो सबको लेना है. जान बचाने का इसमें कोई, मैं तो सबको बोलूँगा कि प्लीज वैक्सीन लीजिए और खास वर से जो 65 साल के उपर के जो हमारे बज़रूग हैं, उन सबको लेना पहले हैं. सबको जाके लेने का. और उसके बास जो है, मैं तो प्रदानमंत्री से अपील करूँगा, कि प्रदानमंत्री से मेरी गुजारिश है कि जितने मीडिया के लोग, खासत तौर से जो कैमर festivals, च G grateल को कर पहले इन लोगों का. आई आई क्योंकि जितने कैमरा मेंन हैं जितने जनरलिस्ट हैं वो कम उमर के हैं कोई चालीस साल का है और पैंटीस साल का है तो प्रदान मंत्री को आई अन्बी मिनिस्टर प्रकाष जाड़ेकर साब को चाहिए कि वो डिल्ली में वो खुद भी ले और थमाम मीडिया के लोग करने के लिए चल सकता है ऐसा लगता है तीवारी साब आप टी-एम-सी के लोगों से टच में हैं चलिये सब्केट बचाम नाडु में हम आमिट्शा कर गए था पॉंडिखारी में पॉक्सित्रास से वारे टो में हम बराबर एलेक्शन लडेंगे पांच साल पहले भी हम इलेक्शन लड़े थे और वानियम बाडी से और एक और एक दो तीन जगा से हम मर्खाबला किये थे वानियम बाडी में टैमलाडू हमारे यूनिट काम कर रहा है इंशालला डेफिनेटली टैमलाडू में हम एलेक्शन लडेंगे हमारे लोग महां पर काम भी कर रहे हैं एलेक्शन लडेंगे टैमला साब में आप सिर्बा कंसरल कर लेंगे क्या आप आफर लाएं है टी-म-सी से बात कर ला कर लें में आपकल के का कल के का कल के दो पार्टी फर्मेशन डे हैं और इंशाललह आप लो तश्रीब लाएए और रहा हमारी पार्टी अपना एक सियासी सफर जिसका आगाज नाइंटीन फुटी सेवन में महरूम फखरे मिल्लत अल्यु रह्मा और उनके सातियों ने किया था आज अलहुंद लिल्ला मंदले से एक ताखत और मौकफ रखती है और जो हमारे मुझरुगाओं ने जो खुरुबानिया दी जो पून पसीना बहाया जेल की सोहबतें और मसाइब और मुझरुगाओं का सामना किया आज उन्हीं की खुरुबानिया और मेहनत की वज़े से आज मंजले से इस मुकाम को पहुंची है तो यकीना हम उन तमाम हमारे मरूम खायदीन को हमारे जो जो सिम्मेदारान जो आज दुनिया मनी उन सबको खराज यकीदत पेश करेंगे उनको याद करेंगे ताकि उन तमाम लोगों की महनत पुर्बानी और उनके जो जो मीदें थी हम उसको बुरा कर सकें और उसका तरीफ है इकी है कि हम लोग और जड़ा महनत करें इफलास पैडा करें और मजलिस के कि दर्मियान में रहे कर उनके इंसाफ का उनके फूफ का मुतालबा के रहे और उस पर अमल भी करें तो कल इंशाललह ताला दारुसलाम में सुबा साड़े दस बजे पहले पर्चम कशाई होगी और पर्चम कशाई के बाद एक जलसा होगा और हमारी पार्टी के लिए कल का द और एकेनन तेमाम मजलिस के जिम्मदाराण महीबान मजलिस कल दारुसलाम में जमा होंगे और हम अपने जमात के पैगाम को और जमात की मेहनत और जिस सजूब पर सिकर भी करें को अधरी कि बूल दिया नहीं है बर्टमस अब सब बताएंगे आपको टाएंगे अभी इस पर कोई बात्चीत नहीं फुरेशी साथ इस पर कोई बात्चीत नहीं है पार्टी में हमको बैटके बात करना है एक लाया मलता है करके आपको बताएंगे